दस सूत्री मांगो को लेकर नर्सेस ऑफिसरों ने किया अनिश्यत कालीन हर्ताल अस्पताल की विवस्ताओं पर पढ़ासर पदोनती सहित ओल्ड पैंसन जैसे प्रमुख मांगो को लेकर अस्पताल के सामने धर्ना प्रदशन आपको बता दें कि नर्सेस ऑफिसरों के दोरा हर्ताल की गोशना किया जाने के बाद अब नर्सेस ऑफिसरों ने भी हर्ताल का रास्ता अपना लिया है अपनी दस सूत्री मांगो को लेकर अनिश्यत कालीन हरताल की गोशना करते हुए जिला इस्तिपताल परिसर में दिया धरना पता दें कि नर्सेस ओफिसरों को कहना है कि उनकी मांगो को लेकर प्रदेश सरकार उन्हें बार बार आशुशन दे रही है लेकिन आज तक उनकी मांगो पर कोई भी ने फैसला नहीं लिया गया नर्सेस ओफिसर एसेशेशन ने कहा कि उनके कई लोग बिना पदोनती के ही रिटैर हो गए दिन रात काम करने के बाद भी उन्हें नाइट बत्ता नहीं दिया जाता स्टूडेंट्स नर्सेस ओल्ड पैंसन से अलग रखा गया है जिसके लिए कई वाग प्रदेश सरकार से मांग की गई लेकिन अभी तक उनकी मांग पूरी नहीं हुई केवल आशुशन ही मिला नर्सेस ओफिसर एसिशेशन के दोरा इस वार अनिश्यत कालीन हर्ताल का रास्ता अपना लिया गया है उनका कहना है कि जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं हो जाती वह काम पर वापस नहीं आएंगी वहीं अचानक हुई हर्ताल से देखा जा रहा है कि एस्पिताल की विवस्ताओं पर भी काफी असर पड़ रहा है हमारा तंचर पाठक नाम है संभागी अध्यक्षूर हमारा दस उत्री मांग के लिए हम लोग अर्ताल करें सार्शन से पहले भी 2018 में हम लोग के अर्ताल हुई थी जो कि आस तक पूरी नहीं हुई तो इसके लिए हमको मजबूरन स्ट्राइक करना पड़ा जिसमें कि हमारी नर्सिंग ऑफीशर है उनको पदोनती नहीं करी गई और वो रिटैर हो गई तो हमारी पदोनती करे जाए और नाइट भथता हमारी जैसे डॉक्सरों को विल रहा है यह सब हमारी मांगे हैं जो कि अगर जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होंगी तब तक हम लोग अनिश्चित काली भरताल करेंगे इससे तो कई समस्या है श्पताल को आत्म होती है हम लोग को नहीं है कि पेशेंट कुछ सफर करें पर हमारी मजबूरी है जो हमारी मांगे पूरी होंगी तो तदकाल हम लोग इस ट्राइक से हटाल लहीं करना चाहते हैं कि हम पेशल को देखें ऐसे कस्ट में पर हमारी मजबूरी है यह हमारा अन्रोज है आप मेडिया से कि यह हमारा संदेश मामा जी तक पहुंचाए दाए ह हम लोग भी ताच्च उनकी बेहने हैं तो हमारी मांगे चूली सोतेला वैवान ना करें और हमारी मांगे पूरी करें और कोविड में भी कोविड में भी